Welcome to the channel, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ discuss करूँगे 5 gross motor skills के बाले में, जो है sitting, standing, walking, running and jumping. ये 5 skills बच्चों में होना बहुत जरूरी है, अगर इनमें से 20 skills बच्चों के life में नहीं होता है या बहुत late develop होता है, तो इनसे होता ये है कि बच्चों के social life, school life फिर ये बहुत impact डालता है. तो आज इस वीडियो में मैं आपको पता हूँगी कि simple जो हमारे playway method होते हैं, जो हम बच्चों के one year onwards हम start करते हैं, like catch throw activities, roll the ball, kick the ball, hitting the ball with bat or kicking the ball, ये basic five activities से हम बच्चों के ये बहुत important skills को polish कर सकते हैं. ये के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ मेरे challenges share करूँगी, साथ ही साथ मैं आपके साथ ये भी share करूँगी कि आपको किस तरीके से ये activities बच्चों को introduce करानी जाएगे, जो एक simple way में बच्चे ने सीख पाए और ये activities का importance बच्चों के लाइफ में क्या होता हैं, वो भी मैं आपके साथ आगे के वीडियो में share करूँगी, जो प्लीज की वाचिए अपके साथ बच्चों के लाएफ में जो करूँ में होता हैं, मुषम प्लीज में आपके साथ हूदास झाल झाल कर दो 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 । तो आप देख सकते हैं, इस एक्टिविटी में मैंनिपल सा एक गोल्डन गिफ्ट बॉक्स लिया है, उस पर मैंने राउंड शेप का मैंने कट किया है, जो साइस के बॉल आपके पास अविलेबल है, आप वो साइस इसका कट कीजे, most preferably आप उसे थोड़ा एक तो इंच ही बड़ा रखे, ताकि बच्चे को थोड़ा सा सोचना पड़े, या थोड़ी से उनको दिमाग लगाना पड़े कि हम किस तदीके से इस बॉल को इस फोल के थू हम गिरा सकते हैं, तो इस एक्टिविटी में आप तेखें कि मैंने नीचे बोल रखा है, empty bowl, साथ पर मेरे पास कुछ colorful balls है, of different sizes, और बच्चे को मैंने के simply tray के form में दिया है, और मैं one by one ये ball को tray में रखोंगे, और बच्चे को simple इसको गुमाना है, right and left और इस ball को proper drop करता है, तो ये एक basic fun activity है, जो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि आप बच्चों के कोई skills पर काम करें, ये बहुत ही important activity है, जिसमें बच्चों का hand-eye coordination, बच्चों का memory, बच्चों का thinking skills, इन सब चीजों पर बच्चों के काम होता है, इस अपर और इंट्रस्टिंग कर सकते हैं, आप as per your child's need, आप बच्चों को अगर attractive colors पसंदें तो आप colorful papers लगा सकते हैं, और colorful balls ले सकते हैं, या उन पर आप stickers लगा सकते हैं, इस तरीके से आप अपनी creativity से, आप इस तरीके का और भी आप a setup create कर सकते हैं, जहां पर बच्चा comfortably बैट के इस activity को enjoy कर सकते हैं, Thanks for watching the video, hope you like the video, आप जरूर से वीडियो को share, like और subscribe कीजिए, और लोगों तक share कीजिए, जिससे की और लोग भी encourage हो, कि धीरे धीरे ही सही बच्चों में ये skills जरूर से improve होते हैं, जरूर से develop होते हैं, आप इन्हें और polish day by day कर सकते हैं, so please keep watching the video, thanks.